नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel crack the competition में। दोस्तों, वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने ग्रुप्स में शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस सेशन के साथ जुड़ सकें। इस वीडियो लेक्चर में हम पॉलिटी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं डिस्कस करेंगे। अभी आपका एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, ठीक है, तो ये रिवीजन टाइम है। इसमें हम जितना भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको देंगे उसमें से कुछ आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, इसीलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। सभी क्वेश्चंस आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अपीयर होंगे और इनकी PDF के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो दोस्तों, एक बार सभी लोग जुड़ जाइए, फिर हम सेशन को शुरू करते हैं। और आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, और लास्ट में अपना स्कोर भी मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद हम एक रिवीजन वीडियो लाएंगे जिसमें लास्ट के जो हमने क्वेश्चन कराए थे उसमें at least fifty to sixty question हम जीके के रिवीजन करेंगे ताकि एग्जाम में कोई भी दिक्कत ना हो। तो शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, in parliament the chief spokesman of the government on matters of general policy. तो संसद में सामान्य नीति के मामलों पर गवर्नमेंट के मुख्य प्रवक्ता कौन होते हैं? तो सब लोग इसका आंसर देंगे दोस्तों कमेंट बॉक्स में, और अधिक से अधिक लोग जुड़ जाइए। तो इसका आंसर देंगे कि जो संसद होती है वहाँ पर सामान्य नीति के मामलों पर जो गवर्नमेंट होती है उसके मुख्य प्रवक्ता स्पोक्समैन कौन होते हैं? सब लोग आंसर कीजिए, ऑप्शन नंबर मेंशन कर सकते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रधानमंत्री, ठीक है। तो संसद में सामान्य नीति के मामलों पर जो गवर्नमेंट के मुख्य प्रवक्ता होते हैं वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर। अगला प्रश्न है, which one of the following categories of emergency has not been declared so far? निम्नलिखित आपातकालीन श्रेणियों में कौन सा अभी तक घोषित नहीं किया गया है? तो इमरजेंसी जो है यह ऐसा टॉपिक है जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, या तो यहाँ से आर्टिकल पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसको बताएंगे दोस्तों, फिर हम कुछ <clears throat> additional बातें यहाँ से जानेंगे। तो अभी तक भारत में कौन सी इमरजेंसी जो है लागू नहीं की गई है? सब लोग इसका आंसर देंगे। Very good, option number C financial emergency, यानी कि भारत में अभी तक वित्तीय आपातकाल घोषित नहीं किया गया है। दोस्तों, तीन प्रकार की इमरजेंसी का वर्णन इंडिया में है जिनको कि राष्ट्रपति द्वारा लागू किया जा सकता है, ठीक है। तो इमरजेंसी किसके द्वारा लागू की जा सकती है? राष्ट्रपति के द्वारा लागू की जा सकती है। तीन प्रकार की इमरजेंसी हैं, एक है नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा है स्टेट इमरजेंसी या प्रेसिडेंट रूल हम जिसको बोलते हैं, ठीक है। जब कोई भी स्टेट की गवर्नमेंट सही ढंग से काम नहीं करती है तो वहाँ पर प्रेसिडेंट को पावर होती है कि वो स्टेट इमरजेंसी लगा दे। और तीसरी होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी। अगर हमारे देश में कहीं पर भी कोई वित्तीय संकट आ जाए या फिर फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाता है तो उसमें फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू की जाती है। और अभी तक भारत में कभी भी फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू नहीं हुई है। इनके आर्टिकल याद कर लीजिए, नेशनल इमरजेंसी आती है दोस्तों आर्टिकल 352 के अंदर, स्टेट इमरजेंसी आती है आर्टिकल 356 के अंदर और फाइनेंशियल इमरजेंसी आती है आर्टिकल 360 के अंदर। तो ये आर्टिकल आप ध्यान रखेंगे, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक, अगला है next, part fourth of constitution of India deals with which of the following. Bharat के संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इंडिया के संविधान के पार्ट फोर के अंदर क्या आता है, सब लोग बताएंगे दोस्तों कि भारत के संविधान का जो भाग नंबर चार है उसके अंदर क्या आता है, उसके अंदर क्या आंसर है, सब लोग आंसर देंगे। और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सब लोग आंसर कर रहे हैं दोस्तों, इसका आंसर है option number D, directive principle of state policy, DPSP, Hindi में कहा जाता है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। ठीक है, तो जो directive principle of state policy है उनका आर्टिकल भी आप याद रख लीजिए, ये जो है आर्टिकल 36 से 51 के अंदर आते हैं। ठीक है, जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं ये 36 से 51 के अंदर आते हैं। और यहाँ से आपसे एक क्वेश्चन और पूछा सकता है कि हमने किस देश के संविधान से बोरो किए या हमने किस देश के संविधान से लिया है, तो डीपीएसपी का सिद्धांत हमने आयरलैंड के संविधान से बोरो किया है। कौन से संविधान से दोस्तों? आयरलैंड के संविधान से बोरो किया है। तो इतनी बात आप यहाँ पर याद रखिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसको शेयर कर दीजिए इसकी लिंक को, ताकि प्रीमियर सेशन को अधिक से अधिक लोग देख सकें। अगला प्रश्न है, anti defection law is given in which schedule of Indian constitution. भारतीय संविधान की किस अनुसूची में एंटी डिफेक्शन कानून दिया गया है? तो सब लोग इसका आंसर बताएंगे दोस्तों। और एंटी डिफेक्शन कानून क्या होता है? दल बदल विरोधी कानून। अब ऐसा क्या होता है कि कोई भी नेता एक पार्टी में होता है, अगर उस पार्टी में उसको फायदा नहीं दिखता हो तो दूसरी पार्टी में चले जाता है। इससे क्या होता है, एक कुप्रथा हो जाती है। ठीक है, ये एक गलत मैसेज जाता है समाज में, इसीलिए एक एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया। वह किस अनुसूची में शामिल है? तो सब लोग आंसर देंगे दोस्तों, टेंथ शेड्यूल में है। ठीक है, option number B tenth schedule में एंटी डिफेक्शन लॉ है। और इसको कब लाया गया या इसको कौन से अमेंडमेंट के थ्रू लाया गया? तो इसको 52 अमेंडमेंट, 52nd amendment 1985 के तहत लाया गया। ठीक है, और इसको किसने इंट्रोड्यूस किया? तो contemporary prime minister Shri Rajiv Gandhi द्वारा इसको इंट्रोड्यूस किया गया। ठीक है, इसका शेड्यूल याद रखिए, टेंथ शेड्यूल में आता है और फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 के तहत इसको संविधान में डाला गया था। तो ये बात यहाँ से ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है दोस्तों, who among the following is not a member of any of the two houses of our country. तो आपको पता है कि हमारे देश में दो सदन चलते हैं, एक है लोकसभा, एक है राज्यसभा। लोकसभा को कहा जाता है लोअर हाउस या निम्न सदन और राज्यसभा को कहा जाता है अपर हाउस या उच्च सदन। तो एक ऐसा व्यक्ति कौन है जो न राज्यसभा का और न ही लोकसभा का मेंबर है? तो बेसिक सा क्वेश्चन है, ट्रेडमैन के एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सब लोग बताएंगे दोस्तों, ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो दोनों सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं है? तो सब लोग बताएंगे।
वेरी गुड, सब लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए कि ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। तो दोस्तों जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वह दोनों में से किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। ठीक, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। और जो राष्ट्रपति होते हैं वह तीनों सेनाओं के सुप्रीम कमांडर होते हैं। ठीक, भारत की जो तीनों सशस्त्र सेनाएँ हैं उनके सुप्रीम कमांडर होते हैं। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की तीनों सेनाओं के सुप्रीम कमांडर कौन होते हैं तो आप बताएँगे राष्ट्रपति होते हैं। प्रेजेंट में हमारे राष्ट्रपति हैं श्री रामनाथ कोविंद। और ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं दोस्तों? ये अब चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं, फोर्टीन्थ नंबर के राष्ट्रपति हैं। पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये भी ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है next, how many types of writ are there in Indian constitution? तो भारतीय संविधान में कितने प्रकार की रिट होती हैं? तो रिट के बारे में आप सभी को पता होगा, मैं प्रीवियस में भी अपनी वीडियोस में काफ़ी बार बता चुका हूँ रिट के बारे में। तो बताइए कितने प्रकार की रिट होती है दोस्तों? आ, मैं आपको इनके नाम बता देता हूँ। एक होती है हबीस कॉर्पस, दूसरी होती है मेंडामुस, तीसरी होती है सर्टियोरी, सर्टियोरी, फिर होती है क्यो वारंटो और एक होती है प्रोहिबिशन। तो ये पाँच प्रकार की रिट हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में एंसराइंड है। तो भारतीय संविधान में कितने प्रकार की रिट होती हैं दोस्तों? पाँच प्रकार की रिट होती हैं। ठीक, अगला प्रश्न, in Indian constitution the method of election of president has been taken from which country? तो भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की विधि किस देश से ली गई है? तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों बताइए, जो हमारे राष्ट्रपति के चुनाव की विधि है वो हमने किस देश से ली है? सब लोग इसका आंसर करेंगे कि राष्ट्रपति के चुनाव की विधि हमने किस देश से ली है। भारत के संविधान में the method of election of president has been taken from option number C Ireland के संविधान से हमने इसको बोरो किया है। कौन से संविधान से बोरो किया है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी आयरलैंड के संविधान से बोरो किया है। अब हम देखेंगे कि आयरलैंड के संविधान से हमने और क्या-क्या चीजें बोरो की है। तो आयरलैंड के संविधान से हमने मुख्यतः तीन चीजें बोरो की हैं अपने संविधान में। ठीक है, सबसे पहले मैंने आपको पहले बता चुका हूँ directive principle of state policy, दूसरा है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट और तीसरा है nomination in Rajya Sabha by president, यानी कि राज्यसभा में बारह लोगों को प्रेसिडेंट द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। यह प्रक्रिया भी हमने आयरलैंड के संविधान से ली है। ठीक है, और आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि राज्यसभा में प्रेसिडेंट द्वारा कितने सदस्यों को नामित किया जाता है, तो बारह सदस्यों को नामित किया जाता है, ये भी ध्यान रखेंगे। ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
वेरी गुड दोस्तों, सब लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए, अभी बहुत सारे क्वेश्चन बचे हुए हैं ताकि सभी लोगों को इसका फ़ायदा हो। और अंतिम में आप अपना स्कोर भी मेंशन कर सकते हैं, ये आपका एक रिवीजन टाइप का हो जाएगा, कल आपके एग्जाम में हो सकता है कि यहाँ से क्वेश्चन बन जाए। अगला प्रश्न, In the event of president and vice president not being available, who among the following will perform the function of president? Question को ध्यान से पढ़िएगा। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के कार्यों का पालन करेगा? अगर ऐसी कंडीशन आती है कि राष्ट्रपति भी अपने ऑफिस में नहीं है और उपराष्ट्रपति भी ऑफिस में नहीं है, तो उस समय एज ए प्रेसिडेंट कौन फंक्शन करेगा? सब लोग आंसर बताएंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों अनुपस्थित होते हैं तो उस समय पे राष्ट्रपति का काम कौन करेगा? सब लोग आंसर देंगे दोस्तों। <coughs> सॉरी, सब लोग आंसर देंगे। Option number C, chief justice of India. ठीक है, तो जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति एब्सेंट होते हैं तो उस समय पे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं, वही एज ए राष्ट्रपति एक्ट करेंगे। ठीक है, प्रेजेंट में हमारे फोर्टी सेवन्थ नंबर के चीफ जस्टिस हैं शरद अरविंद बोबड़े, एस ए बोबड़े। ये भी ध्यान रखेंगे, इनका नंबर याद रखेंगे कौन से नंबर के हैं, शरद अरविंद बोबड़े। और पहले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन थे दोस्तों? Hiralal J Kania, H J Kania जो थे वो हमारे सुप्रीम कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस थे। तो ये बातें याद रखेंगे यहाँ से। अगला प्रश्न, the subject on which both centre and state government can legislate are contained in. तो ऐसे विषय जिन पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं वो कौन सी लिस्ट में शामिल हैं? तो हमारे संविधान में तीन प्रकार की लिस्ट का वर्णन है, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, जिसको हम समवर्ती सूची कहते हैं। और ये सभी लिस्ट जो है वो सेवन्थ शेड्यूल में आती हैं दोस्तों, सातवीं अनुसूची में आती हैं, ये ध्यान रखेंगे। और ऐसी कौन सी लिस्ट है जिस पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकते हैं? सब लोग बताएंगे, क्या वो स्टेट लिस्ट है, यूनियन है या कॉन्करेंट लिस्ट है? Very good, option number C concurrent list. समवर्ती सूची के अंदर दोस्तों ऐसे विषय आते हैं जिनमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों कानून बना सकते हैं। और समवर्ती सूची को लिस्ट थ्री भी कहा जाता है, लिस्ट थ्री, और इसमें बावन सब्जेक्ट आते हैं। ठीक है, समवर्ती सूची में कितने सब्जेक्ट आते हैं? फिफ्टी टू सब्जेक्ट आते हैं। ठीक, और ये सभी लिस्ट कौन से शेड्यूल में है? सेवंथ शेड्यूल में है, सातवीं अनुसूची में है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, the fundamental duties enshrined in. तो मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस भाग में निहित हैं? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार बता चुका हूं, उम्मीद कर रहा हूं कि आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो बताएं दोस्तों कि फंडामेंटल ड्यूटीज कौन से पार्ट में है?
और कौन से आर्टिकल में है, आर्टिकल भी टाइप कीजिए। मैं, मैं इसको बता चुका हूँ काफ़ी बार, तो सब लोग बताएंगे ऑप्शन नंबर क्या होगा इसमें। तो इसका very good option number C, part fourth A, ठीक है। जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, जो हमारे मौलिक कर्तव्य हैं, वो पार्ट फोर्थ ए और आर्टिकल 52 ए के अंदर आते हैं। इसका आर्टिकल भी याद रखेंगे, हाँ आर्टिकल भी आपसे पूछा सकता है। आर्टिकल 52 ए और पार्ट फोर्थ ए में इंश्राइंड हैं। और जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं उसका कॉन्सेप्ट हमने कौन से देश के संविधान से बोरो किया, सब लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जो मौलिक कर्तव्य हैं उसका कॉन्सेप्ट हमने कौन से देश के संविधान से बोरो किया दोस्तों, यूएसएसआर, जो कि प्रेजेंट में रसिया है, यूएसएसआर यानी कि सोवियत संघ के संविधान से बोरो किया। अभी टोटल कितने फंडामेंटल राइट्स हैं, 11, ठीक है। कितने फंडामेंटल, सॉरी फंडामेंटल ड्यूटीज कितनी है हमारी, 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। और ओरिजिनली कितनी थी, ओरिजिनली 10 थी, फिर इसमें एक और इंक्लूड कर दिया था, ठीक। तो आएगा तो आप बोलेंगे 11, और अगर आपसे पूछा जाएगा कि ओरिजिनली कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज थी मूल रूप से, तो वो 10 थी, ठीक, प्रेजेंट में 11 है। अगला article 110 of constitution of India deals with, तो ये क्वेश्चन भी आपसे काफ़ी बार पूछा गया है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 110 किससे संबंधित है? तो सब लोग बताएंगे कि अनुच्छेद 110 जो है वो किससे संबंधित है। आपको 5 सेकंड का समय दिया जाता है, कमेंट बॉक्स में ऑप्शन मेंशन कीजिए। आर्टिकल 110 काफ़ी बार इसको बता चुका हूँ, ये एक रिवीजन वीडियो है, तो बताइए दोस्तों आर्टिकल 110 किससे संबंधित है। आर्टिकल 110 है मनी बिल, धन विधेयक, जिसको हम वित्त विधेयक भी कहते हैं, उसको पास करने के लिए, या वो किसके अंदर आता है, आर्टिकल 110 के। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न, Which of the following official document is related with India? निम्नलिखित में से कौन सा आधिकारिक दस्तावेज भारत से संबंधित है, या फिर भारतीय सरकार का जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है, आधिकारिक दस्तावेज होता है, उसका नाम क्या होता है, सबको पता होगा। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल पेपर या ऑफिशियल डॉक्यूमेंट क्या कहलाता है, सब लोग आंसर देंगे, सब लोग इसका आंसर देंगे दोस्तों कि भारत सरकार का आधिकारिक दस्तावेज क्या कहलाता है। इसे कहते हैं व्हाइट पेपर, हिंदी में कहते हैं श्वेत पत्र। जब कोई भी भारतीय सरकार कोई भी ऑफिशियल काम करती है तो श्वेत पत्र में करती है, या कोई भी गजट निकलता है तो वो हमेशा किस में निकलता है, व्हाइट पेपर या फिर श्वेत पत्र में निकलता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, The word Satyamev Jayate appearing under the national emblem are taken from which historical work? तो राष्ट्रीय प्रतीक के जो नीचे सत्यमेव जयते लिखा रहता है कि सत्य की हमेशा विजय होती है, ट्रूथ वेलो ट्रिम्प, तो यह कहाँ से लिया गया है? तो ये एक तो बेसिक सा क्वेश्चन है, SSC, GD, MTS और अपने ट्रेड्समैन के एग्जाम में, कांस्टेबल लेवल के एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। तो ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है कि सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है। जो हमारे नेशनल एम्बलम के नीचे सत्यमेव जयते लिखा रहता है वह कहाँ से लिया गया है? सब लोग इसका आंसर देंगे दोस्तों, कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए कि सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है। भगवत गीता, मुंडका उपनिषद, रामचरितमानस या ऋग्वेद से।
तो इसका आंसर देंगे। वेरी गुड, सब लोग आंसर दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी मुंडका उपनिषद से लिया गया है। तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडका उपनिषद। ठीक, वेरी गुड दोस्तों, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग। Which one of the following is described as fourth estate? तो किसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है? ये तो आपने काफी बार न्यूज डिबेट में भी सुना होगा। फोर्थ पिलर या फोर्थ स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी किसे कहा जाता है? तो फोर्थ स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है दोस्तों मीडिया को। ऑप्शन नंबर बी, जो प्रिंट मीडिया होती है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया होती है हमारी, ठीक है, मास कम्युनिकेशन, उसे हम क्या कहते हैं? फोर्थ स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी, क्योंकि ये डेमोक्रेसी को आईना दिखाने का काम करती है। ठीक, डेमोक्रेसी की जो कमियां होती हैं या जो उसकी खामियां होती हैं उसको लोगों के सामने उजागर करने का कार्य मीडिया का होता है। तो इसीलिए इसे लोकतंत्र का चौथा स्तंभ या फिर फोर्थ स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगला है the first amendment to the constitution carried out in 1951 related to. तो संविधान में पहला संशोधन 1951 में किया गया था, या किससे संबंधित था? तो एक बात याद रखिए कि जो संविधान में संशोधन है वह कौन से आर्टिकल के थ्रू किया जाता है, मैंने पहली वीडियो में भी आपको बताया था। तो आर्टिकल 368 के थ्रू हम संविधान में संशोधन कर सकते हैं। और जो पहला संविधान संशोधन था 1951 में, वो हुआ था दोस्तों option number C, protection of agrarian reforms in certain state. तो कुछ राज्यों में कृषि सुधारों के लिए 1951 में सबसे पहला संविधान संशोधन किया गया था। और संविधान संशोधन आर्टिकल 368 के तहत किया जाता है। संविधान संशोधन क्या होता है कि अगर कहीं पर संविधान में कोई चीज़ें चेंज करनी है तो उसको हम अमेंडमेंट कर सकते हैं आर्टिकल 368 के तहत, ध्यान रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ वीडियो। जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा और अपना स्कोर मेंशन कीजिए। इसके बाद और आने वाली है जीके की वीडियो, रिवीजन वीडियोस, ठीक है, जिसमें करंट अफेयर्स, जीके सब कुछ मिक्स होगा। तो आप चैनल पे बने रहिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।